हेलो प्रेंट्स और हमारे प्रीज छात्रगन आज हम जेपेस्सी पीटी फिपर टू के नए भाग नुछ इप्टर पर बात करेंगे जैसा कि सिलेबस आपका पी टी पेपर टू में सिलेबस लिखी हुई है सिलेबस का हेडिंग है जारखन आंदोलन जो सिलेबस का एक भी ग्रूप में है जारखन आंदोलन इस आंदोलन के तहत सिलेबस में लिखी गई है कि इसमें आपको पढ़ना क्या है तो लिखा हुआ है जार्खन के सदान, जार्खन के आदिवाशी, जार्खन के स्वतनदा सिनानी, जार्खन के बिभूती, जार्खन और भारत के स्वतनदा आंदूलन, जार्खन के जनजातिय बिद्रो और राज गठन हेतु आंदूलन इतनी टॉपिक्स आपको इस जार्खन आंदूलन में सिलेबस में लिखी गई है आपको पढ़ना है नाम दिया गया जार्खन आंदूलन और उसमें उस आंदूलन के तहट इन पार्ट्स को आपको पढ़ना है शाचरगन इस चेप्टर को पढ़ने के पश्चाथ आपको जेपेस सी पीटी पेपर टू के लिए चौदा से सुल्ला मार्ष के प्रस्णों का आप हल कर पाएंगे जैसे जार्खन के इतिहास जो इससे पहले वाला चेप्टर था उसमें आपको शाचरण बिवस्था पढ़ना था और उस शाचरण बिवस्था को पढ़ने के पर साथ आप जेपेस सी पीटी पेपर टू के पंदरा से सुल्ला मार्ष का प्रस्णों का हल कर पाएंगे उसे परकार ये जार्खन आंदोलन नाम दिया गया है और इसका ये पार्ट्स डाला गया इसलिबस में इसको पढ़ेंगे तो यहाँ पर भी आप चौदा से सुल्ला प्रस्णों को हल कर पाएंगे जात्रगन हम यहाँ एक-एक पॉइंट्स के बात करेंगे एक-एक टॉपिक पर आएंगे जैसे आज का टॉपिक है जार्खन के सदान शात्रगन आप सुचते हों कि सदान का अर्थ क्या है देखिए समान रूप से जार्खन में जो जन जाती है शिजूल ट्राइब अनसूचित जन जाती जो है इसके अलावा अन भी तो जाती है करें करियर थे जार्खन के गैर जन जाती जन जाती नहीं जार्खन के गैर जन जाती मूल निवासी कि मैं क्या बोल रहा हूँ जार्खन के गैर जन जाती मूल निवासी को सदान कहते हैं इसको अर्ख ये हो गया कि सभी गैर जन जाती सदान नहीं है सदान वही है जो गैर जन जाती यहां के मूल निवासी है जो यहीं बचते पड़े हैं जो यहीं रहते आ रहे हैं उसे ही सदान कहते हैं सदानी भासा नागपूरी में सदान का अर्थ सद परेवा होता है सद परेवा यहीं बसने वाले यहीं रहने वाले यह अस्थाई होते हैं यह घुमंतु जिवन भैतित नहीं करते हैं उसे ही सदान के नाम से जानी जाती है जो धारखन की कूर जनजाती का लगबग 50 से 60 परतिसत सदान ही यहां पे हैं सदान ही बसते हैं तो चाहत लगण आपने समझ भी होंगे कि सदान काट होता है गैर जनजाती परंतु यहां के मूल लिवासी जो जनजातियों से पहले ही आकर बसे हुए है जैसे इतिहास में लिखा हुए है कि असूर लोहा गलाने का काम करते थे असूर जनजाती निस्टित तोर पे माना जाता है कि असूर जनजाती जो लोहा गलाने का काम करते हैं किसके लिए तो माना गया कि सदानों के लिए यहां के सदानों के लिए गैर जन जाती मूल लिवासियों हेतू असरो दुआरा लोहा गलाने का काम उनके लिए किया जाता होगा है असरो दुआरा गया कि सदान यहां की सबसे बहुत बड़ी संख्या की जाती है इस सदान के तहट बिभीन उपभभाग बटे में बिभीन प्रकार के इसमें बिवाग हैं जाती के रूप में हैं इसकी यह कई उपभभाग उन बटी है सदानों के तहट कई जाती आती है जैसे बनिया गौला तेली तूरी घांसी कुमहार इत्यादी कई जाती आती है और कहने का यह अर्थ है उसके हिंदू भी है मुस्लिम भी है सिख भी है इसाई भी है बहुत सारे ऐसे है अलग अलग धर्मों के मानने वाले भी है मतलब हिंदू मुस्लिम भी है सिख भी है इसाई वो जो यहां के धर्मों भी है मतलब सदानों की धर्मों भी एक नहीं है बिभीन प्रकार के धर्मों को मानने वाले भी सदान ही है पर्जाति द्रिश्टी से जो सदान है वो सदान आरे दर्विड या अगने कूल के माने जाते हैं परजाती देश्टी से उनका जो रिलिशन है सम्मंध है वो आरे दर्विड या अगने कूल है यद भी सारिरिक जो गठन है जो उनका डिल डॉल है उनका जो हाव हाव है उनका जो सरीर का गठन है उनका जैसे दिखते हैं वो आरे भी हैं आर जैसा भी दिखते हैं दर्विड के जैसा भी दिखते हैं और प्रोटो अस्टलियार आस्टिक की तरह भी दिखते हैं मतब करने क और दर्विर और आस्ट्रिक तीनों से समझ रखते हैं उनका गठन वैसा दिखाए पड़ता है जो बिभिन धर्मों के मानने वाले लोग होते हैं तो शाथ रखन आप समझ गया होंगे कि सदान का अर्थ होता क्या है तो हम लोग आप्रारम करेंगे हेडिंग देंगे जारखन आंदोलन और उसी का एक पार्ट लिखेंगे जारखन के सदान जारखन के सदान और शाथ रखन हम बता दें जो सदान होते हैं उनकी भासा को सदारी कहते हैं और ये सदान का जो भासा है वो जनजाती वाली भासा नहीं है इनकी जो भासा है वो जैसे नागपूरी, खुर्ठा, कुर्माली, पंच परगनिया यहां के सदानों की मुख भासा है जिसे सदारी के नाम से जाने जाती है तो शातरगन मेरे हैडिंग होगा धारखन आदोलन और उसका एक पॉट्स होगा धारखन के सदान और इसका फॉर्स्ट पॉइंट आप लिखना से लुक रहें और लिखे पहला पॉइंट्स समानी रूप से जारखन के गैर जन जातियां मूल निवासी को समानी रूप से जारखन के गैर जन जातियां मूल निवासी को सदान कहते हैं सदान कहते हैं कहते हैं प्रंतु सभी गैर जन जातियां सदान नहीं है सदान सब्द का अर्थ है सदान सब्द का अर्थ है अर्थ है ऐसे लोग जो यहां बैठे हुए थे ऐसे लोग जो यहां बैठे हुए थे या बसे हुए थे उसे में सदानी भासा नागपूरी में सदानी भासा नागपूरी भासा है सदानी भासा नागपूरी में घर में बसने वाले कबुतर को सद परेवा कबुतर को बोलते हैं परेवा भी सदानी भासा नागपूरी में घर में बसने वाले कबुतर को सद परेवा कहा जाता है अर्थात सदानी अस्थाई सवभाव के होते हैं अर्थात सदानी अस्थाई शभाव के होते हैं Next सदानों की भासा मौलिक रूप से सदानों की भासा मौलिक रूप से खोर्था, खोर्था, नागपूरी, सदानों की मौलिक भासा खोर्था, नागपूरी, पंच परगनिया या कुर्माली है कुर्माली है, उसे में भासाई दिरिष्टे से भासाई दिरिष्टे से यही सदान है भासाई दिरिष्टे से यही सदान है या वही सदान है भासाइद रिश्णी से वही सदान है चाहेवा किसी भी धर्म के हो और इनकी भासा को सदानी या सदारी और इनकी भासा को सदानी या सदरी बोल सकते हैं और इनकी भासा को सदानी या सदरी कहते हैं सदरी सदरी कहते हैं next पर जातिये द्रिश्णी से सदान परजाती दिश्टी से सदान आरे द्रवीड तथा अगने परजाती दिश्टी से सदान आरे द्रवीड और अगने परजाती दिश्टी से सदान आरे द्रवीड तथा अगने कूल अगने कूल अर्थात तीनो वर्गों से समंदित है अर्थात तीनो वर्गों से समंदित है जबकि सदानों के सारिरिक गठल में जबकि सदानों के सारिरिक गठल में अरे द्रविड सथा आस्ट्रिक आरे द्रविड सथा आस्ट्रिक तीनों में या तीनों के लच्छन दिखलाई पड़ते हैं तीनों की लच्छन दिखलाई पड़ते हैं अर्थाथ इनका रंग गोरा सावला तथा काला तीनों प्रकार का है तीनों प्रकार का है साथी साथ इनकी लंबाई नाटी मद्यम तता अधीक तीनों है तीनों है निक्स पॉइंट जातिकत द्रिष्टी से सदानों को जातिकत द्रिष्टी से सदानों को दो अर्गों में बाड़ते हैं बाड़ते हैं जातिकत द्रिष्टी से सदानों को दो अरगों बारते हैं उसी में पर्थम भाग में ऐसे सदान को रखा जाता है जो जारखन के साथ साथ देश के अन हिसों में भी निवास करते हैं जैसे ब्राह्मन, राजपूत, भुमियार, माली, कुमहार, कुर्मी, बनिया, इत्यादी दूसरे भाग में ऐसे सदानों को रखा जाता है जो केवल जारखन में ही निवास करते हैं जैसे बड़ाइक, बड़ाइक, देशावली, भुईयां, पान, भुईयां, पान, सब लगए जाती है रौतिया, रौतिया, धानू, गुड़ाइत, लुहरिया, पाइक, तांत्रिक, परमानिक, यह अलग-अलग सदान है, फरमानिक, इत्यादी, इत्यादी इत्याद के अनुसार, असूर जनजाती, इत्याद के अनुसार, असूर जनजाती से पहले, असूर जनजाती से पहले, यहाँ एक सब्य, सब्य, परजाती थी, परजाती थी, निश्य ही यह सब्य परजाती सदानों की होगी, जो यहाँ के मूल वासी थे, जो यहाँ के मूल वासी थे, ऐसा माना जाता है कि असूर का, ऐसा माना जाता है कि असूर जनजाती थे, असूर जनजाती द्वारा लुहा गलाने यह बनाने का कारे सदानों के लिए किया जाता होगा, लुहा गलाने यह बनाने का कारे सदानों के लिए किया जाता होगा, निक्स पॉइंट, सदानों का धर्म एक जैसा नहीं है, इनमें हिंदू, मुश्लिम, बौध, जैन, उम अनधर्म के लोग सामिल हैं, हिंदू सदानों में देवी देवताओं की पूजा की जाती है, ये सीव बैस्नों के भी उपासक हैं, जिन में कर्म कांड खूब पर्चलन में है, अधिकांस हिंदू सदान सीव के उपासक है, अधिकांस हिंदू सदान सीव के उपासक हैं, उपासक हैं, नेक्स पॉइंट, कुछ सदान जैन धर्म से प्रभावित हैं, जो सुर्यास्त के पसात भोजल नहीं करते, कुछ सदान जैन धर्म से प्रभावित हैं, ये सुर्यास्त के पसात भोजल नहीं करते, भोजल नहीं करते, ये लोग सुर्ज तथा मनसा के उपासक हैं, इस सुर्ज तथा मनसा के उपासक हैं, उपासक हैं, नेक्स्ट पॉइंट, हिंदू सदान हैजा, हिंदू सदान हैजा, चेचक, आदी महमारियों को देवी प्रकोप मानकर, सीतला माता देवी की पूजा करते हैं, समाज रुप से सदानों का मुख पेशा किरसी है, मुख पेशा किरसी है और समाज पित्र सत्तात्मक है, ओम अदिवाश्यों की भाती सदानों के गाउं में और अदिवाश्यों की भाती सदानों का में, गाउं में भी अक्रा गाउं में भी अक्रा अक्रा मिलता है जहां अनेक आउसरों पर अनेक आउसरों पर निर्थ का आयोजन होता है निर्थ का आयोजन होता है होता है Next सदान अनेक जातियों एवं उप जातियों में बिभाजित है सदान अनेक जातियों एवं उप जातियों में बिभाजित है जैसे बड़ाइक पान तांती स्वासी भूईया घासी गोड़ाइद कांदू ग्वाला मलार सराग मुमिन जैसे बड़ाइक पान तांती स्वासी भूईया घासी गोड़ाइद कांदू गोळा तेली मलार सराग मुमिन इत्यादी उसी में जारखन के कूर्दन संक्या में सदानों की सदानों की जारखन के कूर्दन संक्या में सदानों की भागदारी लगभग साथ परतिसत से अधिक है अधिक है अधिक है जिनका मुख्य तिहवार होली, दिवाली, सोराए जिनका मुख्य तिहवार होली, दिवाली, सोराए काली पूजा दसारा छट इत्यादी है इसके अतिरिक्द इसके अतिरिक्द सरहूल सरहूल कर्मा तीज जीतिया भी इनका मुख्य तिहवार है मुख्य तिहवार है नेक्स जार्खन के अनसूचित जन जातियों में जार्खन के अनसूचित जन जातियों में चिक बड़ाइक चिक बड़ाइक कर्माली और किसान और किसान स्वेम को सदान मानती है स्वेम को सदान मानती है तो छार्खन मैं समझता हूँ आप सदान के बारे में अच्छी तरह समद गये होंगे कि सदान कहते किसे है सदान की क्या बिसिष्टा है सदान की परजाति कैसे रखते है सदान को जातियों में कैसे रखते है सदान को सारेरिक गठंक रिशे से किस वर्क में रखी जाती है इस सारी बाते आपने समझा है आपने ये भी देखा है सदानों की धर्म क्या है उनकी भासा क्या है कौन कौन सी भासा है उनका पेशा क्या है उनका तेहवार क्या है उनका संसकार क्या है इस सारी बाते आपने आज इस चेप्टर के मादियम से नोर्स और लेक्टर के मादियम से जान गे होंगे कि आखिर जो पढ़ना है जब बेसिप पीटी पेपर टूब में सदान इसका अर्थ क्या है मैं समझता हूँ जार्खन सदान से जो परसे पूशा जाएगा उसका उत्तर आप इस lecture और course के माध्यम से जरूर दे पाएंगे जातर गर्ण हम next class में हाजर होंगे जार्खन के अदिवासी जन्जाती को लेकर और देखेंगे कि ओधिवासी कितने परतिस्ता है कौन कौन है उसे मुख्य कौन है गौन कौन कौन है कितने परतिस्ता है कहा निवास करते हैं इस सारी बाते हम next class में लेकर हाजर होंगे okay thank you